हेलो फ्रेंड्स, sandhya ki cooking में आपका स्वागत है। देखिए, आज हम बनाते हैं टमाटर baingan ka bharta बिल्कुल अलग तरीके से। इसके लिए हमने तीन टमाटर और एक baingan ले लिया है। baingan हमने गोल वाला लिया है, जिससे हम ज़्यादातर भरता बनाते हैं। और हम इसको जैसे भून कर बनाते हैं तो टेस्ट अलग आता है, उसी तरह आज हम गैस पर बनाएंगे, इसका भी टेस्ट बहुत ही अच्छा, जैसे कि भूनकर बनाने वाला baingan से आता है वही टेस्ट आएगा। हम आज इसे कुछ अलग तरीके से बनाने वाले हैं। इसको हम पतला पतला पहले कट कर लेंगे। देखिए, इसे कट करने से क्या होगा कि ये भी पता चल जाएगा कि अंदर से baingan जो है सड़ा तो नहीं न है। इस तरीके से हम इसे देख लेंगे और पतले पतले स्लाइस में कट कर लेंगे। अब हम लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई में हम थोड़ा सा डालेंगे तेल। आपका एक दो चम्मच तेल में काम हो जाएगा। आप baingan ka bharta बनाते हैं तो उसमें भी तेल पड़ता है, इसलिए हम पहले ही कढ़ाई में तेल डालकर और सारे baingan को हम इसमें अच्छे से रख देंगे और इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक इसे ढककर पकाएंगे। पहले हम सभी baingan को रख देंगे और इस तरीके से एक बार ज़रूर बनाकर देखना, बिल्कुल ही भुने वाले baingan जैसे इसका भी स्वाद आएगा। इस तरह से आप बनाएंगी baingan, या आलू भी इसमें डाल सकती हैं, आलू का भरता, लेकिन तो आलू को आपको अलग से भूनना है, उबालना पड़ेगा। आलू को हमने अलग से ही उबाला है और इसके साथ हम टमाटर को भी बीच से कट करके डाल दिया है और इसे ढक देंगे। देखिए, ढकने के बाद एक मिनट बाद देखिए हल्का हल्का ये स्टीम हो रहा है और इसको थोड़ा सा हम उलट पलट देंगे। उलट पलट कर इसमें थोड़ा सा डाल देंगे हम नमक, क्योंकि हमें चोखा में भी नमक डालना ही है, और इसे फिर ढक देंगे हम। अब हम लेते हैं अपना क्या क्या चोखा में पड़ता है उसकी तैयारी करते हैं। तब तक ये है हमारी धनिया, इसको हमने अच्छे से साफ़ करके धो लिया है और इसका ऊपर डंठल वाला भाग को हम थोड़ा सा दो इंच कट करके रख लेंगे चटनी बनाने के लिए। और फिर जो पत्ती वाला डंठल होता है उसे हम अपने भरता के लिए कट करेंगे। इसे हम बहुत बारीक सा कट करेंगे, या तो आप अपने मनपसंद से डाल सकते हैं। देखिए, ये है लहसुन, इसमें लहसुन जो है अंकुरित हो चुका है क्योंकि अब इसका टाइम जो है बीत रहा है, ये पुराना लहसुन है। इसे भी हम छोटा छोटा बिल्कुल कट कर लेंगे। और ये है हरी मिर्च, इसको हम बीच से फाड़ के कट करेंगे। अगर ज़्यादा आपको स्पाइसी खाना पसंद हो तो इसी तरह से कट करके डालें। अगर कम खाते हो तो गोल गोल मिर्च को करके ही डालें, ताकि जिसे नहीं पसंद हो ज़्यादा तीखा वो इस, उसको अपने आराम से निकाल सके। और हम ले लेंगे अदरक, इसको भी हम बारीक सा कट कर लेंगे। और जो चीज़ें इसमें से आपको लहसुन अदरक जो नहीं पसंद है उसे आप स्किप भी कर सकते हैं। और बहुत लोग को प्याज भी पसंद होती है तो वो प्याज भी डाल सकते हैं। आपको जो जो चीज़ें इसमें डालना पसंद हो वो वो चीज़ें आप डाल सकते हैं। सेम उसी तरह से बनाएंगे, सिर्फ हमारा baingan को भूनने और उबालने का तरीका अलग है। देखिए हमारा baingan जो है पक चुका है और इसमें baingan जो है पानी ज़्यादा रिलीज करता है, इसका पूरा पानी भी रिलीज हो गया है। अब हम क्या करेंगे कि इसके सभी स्लाइस में से हम इसका छिलका जो है निकाल लेंगे। इसीलिए हमने इसको कट किया था कि ताकि छिलका निकालने में आसानी हो जाए। इसी तरह हम टमाटर का भी छिलका निकाल लेंगे। आप इस तरह से कट करके भी बना सकते हैं। अगर आपको छिलका नहीं निकालना हो तो आप इसे छोटा-छोटा जैसे हम भुजिया काटते हैं उस तरीके से भी काट के और भून के भी बना सकते हैं चोखा को। वैसे भी बहुत ही अच्छे से बन जाएगा और बहुत टेस्टी लगेगा वो भी। देखिए सभी का हमने छिलका निकाल के इसे अब अच्छे से मैक्स करेंगे। अभी ये बिल्कुल गर्म है इसलिए हाथों से हम नहीं कर सकते, इसलिए किसी भी पलछुले से या कलछुल से इसको अच्छे से मिलाएं। इसको गरम-गरम ही पहले मैक्स कर लें, नहीं तो ठंडा होने के बाद baingan जो है गुठलियाँ गुठलियाँ सब हो जाता है, अच्छे से मैक्स नहीं हो पाता है। अब हमने जो काट करके रखा है अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, धनिया, सभी को हम इसमें मिक्स करेंगे। थोड़ा सा हमने धनिया को अलग बचा कर रखा है, उसको हम बाद में यूज करेंगे। आगे वो भी मैं बताऊंगी उसे हम कब यूज करेंगे। देखिए अब सभी चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। और इसमें नमक तो हमने पहले ही डाला था, जब इसको हमने स्टीम होने के लिए रखा था तब थोड़ा सा नमक हमने डाला था। और इसमें आपको पसंद हो सरसों का तेल डाल के चोखा में खाना तो इसमें थोड़ा सा तेल फिर से डाल सकते हैं। वैसे तो तेल से ही हमने इसको उबाला है, फिर भी इससे टेस्ट के लिए डाल सकते हैं।
देखिए, ये baingan और टमाटर का भरता हम थोड़ा पहले अलग कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आलू। आलू हमारा पहले से उबला हुआ था, इसे हमने अलग से उबाला था। इसको मिक्स करके आलू को हम इसमें डालेंगे और इसे भी मिक्स करेंगे। और बाकी इसमें एक्स्ट्रा कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा आपका नमक जो है हल्का हो जाएगा आलू डालने के बाद। आप नमक इसमें बाद में फिर से और टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज करें। और एक चीज़ का ध्यान रखें, तीखा उखा बिल्कुल आपको तीखा कम लगे तो फिर से और भी मिर्ची मिला सकते हैं, लेकिन तो हमारा तीखा काफ़ी था इसलिए हम नहीं मिलाएंगे। और जो हमने धनिया बचा कर रखा था उसको भी अब डाल देंगे, क्योंकि आलू डालने के बाद जो है हमारी धनिया भी कम पड़ गई थी और नमक भी हल्का हो जाएगा। और थोड़ा सा इसमें हम कच्चा तेल और डाल देंगे ताकि इसका भी टेस्ट जो है फिर से अच्छा हो जाए। इसी तरह हम सभी को मिक्स कर लेंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना। चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। देखिए हमारा भरता बन के हो गया तैयार। इसके साथ में हमने लिया है बाजरे की रोटी और भरता और धनिया की चटनी। हमारा थाली बनके हो गई तैयार। एक बार ज़रूर बनाकर देखना, बहुत ही टेस्टी लगता है। ये बाजरे की रोटी हमने गैस पे बनाई है इसलिए बहुत पतली पतली हमने बनाया है। आप इसे आग पे सेकें तो मोटी मोटी बनती है और बहुत ही टेस्टी लगती है इस टाइम। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।